Hello everyone, this is Subhash, welcome to our channel ITI fitter GYAN. Student, पिछली वीडियो में हमने टॉप थर्टी क्वेश्चन देखे थे एक से तीस तक। अब बारी आती है इसके आगे की क्वेश्चन की। अगर आप नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे, मीट्रिक आउटसाइड माइक्रोमीटर के थिम्बल के बीवल एच पर बने एक डिवीजन का मान कितना होता है। सिंपल सा क्वेश्चन है, बस इसमें थोड़ा आपको कैलकुलेशन करना पड़ेगा। आप जानते हो जो उसके थिम्बल होते डिवीज़नों की संख्या पचास होती है, ठीक है, और जो डिवीज़न पूरा घूमता है तो हमारे लीड को पॉइंट फाइव एम एम आगे बढ़ाता है। तो पॉइंट, अब हमें एक डिवीज़न का मान निकालना है तो पॉइंट फाइव अपॉन फिफ्टी, ठीक है, यह फिफ्टी हो जाएगा। तो इसको आप जब भी सॉल्व करो कितना आएगा, जीरो दशमलव जीरो वन। समझ में आया स्टूडेंट? तो आपका ऑप्शन कौन सा सही हो रहा है? ऑप्शन आपका चौथा बिल्कुल सही हो रहा है, पॉइंट जीरो वन एम एम। चलिए क्वेश्चन नंबर बत्तीस देख लेते हैं। यदि किसी आउटसाइड माइक्रोमीटर के थिम्बल डिवीजन की जीरो ग्रेजुएशन डेटम लाइन से नीचे रह जाती है, जबकि माइक्रोमीटर के मेजरिंग फेसेस पर परस्पर संपर्क में है, तब ऐसे एरर को क्या कहते हैं, है ना, परस्पर संपर्क में है। तो हमने आपको बताया था जब परस्पर संपर्क होता है तो तब हमारी क्या होती है, निगेटिव एरर। जब हमारी जो थिम्बल डिवीजन है ग्रेजुएशन लाइन के नीचे होती है। अब मैं आपको थोड़ा समझा देता हूँ। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे देख सॉल्व करना है। अब इसमें बोल रहा है नेगेटिव एरर, हमारा आंसर कैसे आएगा। सपोज that ये हमारा बिवेल थिम्बल है और ये हमारी जीरो वाला पॉइंट है, और कहीं ना कहीं जो हमारी डेटम लाइन है ये ऊपर की तरफ है, ये हमारी डेटम लाइन है। अब देखिए जीरो क्या है, हमारी डेटम लाइन के ऊपर है, तो हमें यहाँ तक ऊपर आने के लिए हम अपनी रीडिंग को क्या करेंगे, ऐड करेंगे। तो निगेटिव एरर हम कैसे पहचानेंगे, जब हमारा जो जीरो वाला थिम्बल बिवेल एज है हमारी डेटम लाइन के नीचे है। पॉजिटिव एरर में क्या होता है स्टूडेंट, ऊपर चला जाता है। तो इसीलिए आपका जो सही आंसर है निगेटिव, ठीक है, क्योंकि नीचे रहने की बात यहाँ पे हो रही है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देख लेते हैं। इसमें दिया हुआ है डेप्थ माइक्रोमीटर का प्रयोग अधिक रेंज में साइजों को चेक करने के लिए किया जाता है, क्योंकि आपका सही आंसर क्या आएगा, क्योंकि इसके साथ क्या होता है ना, अधिक अलग अलग डिफरेंट लेंथ की एक्सटेंशन रॉड प्रयोग किए जाते हैं। तो आपका सही आंसर है पहला, सही आंसर है आपका पहला, इसके साथ कई एक्सटेंशन रॉड आती है। चलिए आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर में। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर आपको दिया हुआ है, मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ। क्या दिया हुआ है, निम्नलिखित में से किस एक माइक्रोमीटर में थिम्बल और स्लीव की ग्रेजुएशन आउटसाइड माइक्रोमीटर की अपेक्षा विपरीत दिशा में बनी होती है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन और लास्ट क्लास में मैंने इस पर थोड़ा डिस्कशन किया था। क्या होता है, डेप्थ माइक्रोमीटर आपके आउटसाइड के कंपेयर में उल्टा होता है, रीडिंग हम उल्टे डायरेक्शन से रीड करते हैं। ओके स्टूडेंट, चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब ये कुछ क्वेश्चन आपका सॉल्व करने वाला है। आपको आपको कुछ ग्रेजुएशन लाइन दिखाई दे, दे रही है जो हमारी वर्नियर कैलिपर की है और आपसे पूछा जा रहा है कि ये रीडिंग हमारी कितनी है। अब आप देख सकते हैं कि ये जो मैं सबसे पहले हमें निकालना है M S R main scale reading, ये ये ट्वेंटी एम एम और उसके आगे पाँच, यानी कि जीरो लाइन हमारी पच्चीस और छब्बीस के बीच में आ रही है। मैंने बोला था आपको कम वाला लेना है तो एम एस आर अपना हो गया है यहाँ पे ट्वेंटी फाइव एम एम। अब हमें देखना है कि यहाँ से कौन सी लाइन परफेक्ट कॉन्साइड कर रही है, ठीक है। अब हमें यहाँ पे चेक करना है कौन सी लाइन परफेक्ट कॉन्साइड कर रही है। अब आप यहाँ से ध्यान से देखेंगे ये जो बीसवीं लाइन है, ये आप देख पा रहे हो जो बीसवीं वाली लाइन है वो हमारी परफेक्ट कॉन्साइड कर रही है। तो twenty five plus twenty five sorry twenty बीसवीं लाइन थी इन टू लीस्ट काउंट आप जानते हो वर्नियर कैलिपर जीरो पॉइंट जीरो टू आएगा, ठीक है। जब इसको जोड़ेंगे तो आपका आ जाएगा twenty five point four zero. कौन सा ऑप्शन आपको बिल्कुल सही लग रहा है? ऑप्शन नंबर थर्ड आपको बिल्कुल सही लग रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। वर्नियर आउटसाइड माइक्रोमीटर का लीस्ट काउंट कितना होता है? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन देखिए यहाँ पे आ चुका है। अब देखिए यहाँ पे अगर आपसे मीट्रिक पूछा जाता है तो पॉइंट जीरो वन बताते हैं, अगर आपसे यहाँ पे ब्रिटिश सिस्टम पूछा तो point zero zero one inch बताते हैं, क्योंकि यहाँ पे कुछ डिस्कशन नहीं हुआ है और सभी डायमेंशन आपकी एम एम में है, तो सही आपका ऑप्शन होगा आपका दूसरा पॉइंट जीरो वन एम एम। चलिए क्वेश्चन नंबर सैंतीस देख लेते हैं। वर्नियर हाइट गेज के किस भाग पर मेन स्केल ग्रेजुएशन लाइन बनी होती है? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, मैंने आपको वर्नियर हाइट गेज पढ़ाया था, नहीं तो आप पता है तो आप वो जाके वीडियो देख सकते हैं। तो आपका सही आंसर है बीम पे आपकी मेन स्केल की ग्रेजुएशन लाइन बनी होती है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट देखते हैं। वर्नियर बिवल प्रोटेक्टर के साथ माप लेते समय प्रायः कौन सा भाग रेफरेंस सरफेस की तरह प्रयोग होता है? रेफरेंस सरफेस की तरह। तो आपको पता है कि वर्नियर बिवल प्रोटेक्टर में एक हमारा ब्लेड होता है, दूसरा हमारा स्टॉक होता है। तो सही आंसर इसका होगा स्टॉक, क्योंकि स्टॉक हमारा रेफरेंस प्लेन की तरह यूज़ किया जाता है। ओके स्टूडेंट, चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन देखते हैं क्या दिया हुआ है। वर्नियर बिवल प्रोटेक्टर के किस भाग पर मेन स्केल डिवीजनों से बनी होती है? वर्नियर बिवल प्रोटेक्टर के किस भाग पर मेन स्केल डिवीजन बनी होती है? सिंपल सा क्वेश्चन है, मैंने आपके पार्ट्स में डिस्कशन किया हुआ था इसमें। तो किसमें होती है बताइए फटाफट। इसका होता है डिस्क, डिस्क पे हमारे मेन स्केल बने होते हैं। ओके चलिए क्वेश्चन नंबर चालीस देखते हैं। चालीस में क्या दिया, वर्नियर बिवल प्रोटेक्टर के प्रत्येक वर्नियर स्केल में डिवीजन का मान कितना होता है? तो एक डिग्री पचपन मिनट हमने आपको पढ़ाते समय डिस्कशन इस चर्चा हुई थी। तो आपका सही आंसर है, आपका सही आंसर है थर्ड। चलिए आगे देख लेते हैं, आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन देखिए। वर्नियर बिवल प्रोटेक्टर के प्रत्येक मेन स्केल डिवीजन का मान कितना होता है? वर्नियर बिवल प्रोटेक्टर के प्रत्येक मेन स्केल डिवीजन का मान, अरे तो सिंपल सा क्वेश्चन स्टूडेंट आपके सामने आ चुका है, क्यों यहाँ उतना होता है? एक डिग्री होता है। ओके, एक डिग्री होता है। क्वेश्चन नंबर बयालीस देख लेते हैं। Vernier bevel protractor least count कितना होता है? तो पाँच मिनट होता है। कितना होता है? पाँच मिनट। चलिए आगे देखते हैं। Forty three, vernier depth gauge का लीस्ट काउंट कितना होता है? वर्नियर डेप्थ गेज और वर्नियर कैलिपर का लीस्ट काउंट हमारा सेम होता है, यानी कि पॉइंट जीरो टू एम एम या ट्वेंटी माइक्रोन। ओके, आगे क्वेश्चन देखिए, वर्नियर डेप्थ गेज का प्रयोग किसे मापने में करते हैं? वर्नियर डेप्थ गेज का प्रयोग किसे मापने में करते हैं? तो आपका जो सही आंसर होगा स्टेम ब्लाइंड होल की गहराई। ऐसा देखो, ब्लाइंड होल से मतलब होता है जो हमें विजिबल नहीं होता और जहाँ पे हमारा कोई भी इंस्ट्रूमेंट नहीं जा सकता वहाँ पे हम डेप्थ गेज का यूज़ करते हैं। तो आपका सही आंसर इसका option number third, step blind hole की गहराई। चलिए क्वेश्चन नंबर 45 देख लेते हैं। वर्नियर हाइट गेज का लीस्ट काउंट कितना होता है? वर्नियर हाइट गेज का लीस्ट काउंट, देखिए क्वेश्चन थोड़ा ये रिपीट हो चुका है, पॉइंट जीरो टू एम एम, अभी डिस्कशन हो रहा था आपके साथ में। चलिए क्वेश्चन नंबर 46 देखते हैं। यहाँ पे लेइंग आउट करते समय वर्नियर हाइट गेज का प्रयोग करना चाहिए। अब लेइंग आउट कर, करते हैं तो उस टाइम पे हमें क्या प्रयोग करना चाहिए? सरफेस प्लेट, जहाँ पे हमारा वर्नियर हाइट गेज को रखा जाता है। तो पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है, सरफेस प्लेट पे। चलिए क्वेश्चन नंबर सैंतालीस देख लेते हैं। वर्नियर हाइट गेज का साइज किसके द्वारा निर्दिष्ट किया जाता है? तो है बीम की चौड़ाई के अकॉर्डिंग निर्दिष्ट कर सकते हैं, स्पेसिफाई कर सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर अड़तालीस देखते हैं। वर्नियर हाइट गेज के द्वारा मार्किंग करते समय कार का प्रयोग कैसे किया जाता है? तो आपका सही आंसर है पहला, एंगल प्लेट को आश्रय देने के लिए। चलिए क्वेश्चन नंबर 49 देख लेते हैं। सबसे छोटे सबसे छोटे साइज के इनसाइड माइक्रोमीटर की स्लीव पर रेंज में ग्रेजुएशन अंकित होते हैं, तो कितना होता है सबसे छोटे साइज में? आपका होता है तेरह एम एम में। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर पचास देख लेते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर पचास में दिया हुआ है वर्नियर बिबल प्रोटेक्टर में पाँच मिनट की लीस्ट काउंट प्राप्त करने के लिए तेईस डिग्री मेन स्केल में विभाजित किया जाता है। ये तो हमारा लीस्ट काउंट के बारे में पूछा है, हमने आपको वर्नियर बिबल प्रोटेक्टर के बारे में डिस्कशन किया था और बताया था कि इसका लीस्ट काउंट निकालते कैसे हैं। अगर वो वीडियो नहीं देखा है तो आई बटन पर क्लिक करके वो वीडियो हमारा दे सकता है, या प्लेलिस्ट से जुड़ के आप हमारी वो वीडियो देख सकते हैं ना। तो इसका क्या कितने भागों के बराबर होता है? तो वर्नियर स्केल के बारह भागों के बराबर होता है। आपका ऑप्शन नंबर पहला बिल्कुल सही है। चलिए क्वेश्चन, किसी नब्बे डिग्री से कम कोण को कहते हैं। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन, नाइन्थ और टेंथ का क्वेश्चन है। क्या होता है हमारा? न्यून कोण होता है। जो नब्बे डिग्री ज़्यादा होता है उसे बोलते हैं हम अधिक कोण। ओके, अगला है वर्नियर बिबल प्रोटेक्टर हमारा किस सिद्धांत पे कार्य करता है? चलिए प्रिंसिपल के बारे में डिस्कशन हो चुकी थी आपसे बातचीत, तो वर्नियर बिबल प्रोटेक्टर, ठीक है। 53 देखिए, 53 में कुछ आपको सॉल्व करना है, एक न्यूमेरिकल दिया हुआ है। चित्र में दिखाया गया वर्नियर आउटसाइड माइक्रोमीटर है, ठीक है, और आपसे बोला गया इसकी रीडिंग है कितनी। तो स्टूडेंट देखिए ये है दस, उसके आगे ये है ग्यारह और ये आगे वाली है बारह। तो एम एस आर जो हो चुका हमारा बारह। अब हमें चेक करना है यहाँ पे रीडिंग है कितनी। आप देख पा रहे होगे कि ट्वेंटी फोर जो लाइन है परफेक्ट कॉन्साइड कर रही है, तो twenty four into least count कितना होता है पॉइंट जीरो वन। आप इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा twenty twelve point two four zero. सही आंसर है आपका पहला। ओके स्टूडेंट, चलिए आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर पे। एक पाउंड कितने के बराबर होता है? तो ये हमारा बराबर होता है point four five four kilogram के। ऑप्शन नंबर आपका दूसरा बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर आपका बिल्कुल दूसरा सही है। ओके स्टूडेंट, चलिए आगे बढ़ते हैं। एक किलोमीटर कितने मील के बराबर होता है? एक किलोमीटर कितने मील के बराबर होता है? तो बताइए स्टूडेंट कितने मील के बराबर होता है? तो इसका है ऑप्शन नंबर दूसरा पॉइंट सिक्स टू टू मील के बराबर होता है। चलिए फिफ्टी सिक्स क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं। टेन टू द पावर सिक्स का उपसर्ग क्या होता है? टेन टू पावर सिक्स का उपसर्ग क्या होता है बताइए फटाफट। आई थिंक मेगा होता है। फिफ्टी सिक्स का क्वेश्चन नंबर थर्ड मेगा बिल्कुल सही है। आगे question, ten to the power minus one के उपसर्ग का अर्थ कितना होता है? देखिए टेन कितना होता है हमारा, एक मीटर में टेन डेसीमीटर होता है, यानी कि ten to the power minus one. तो आपका सही आंसर है चौथा। आगे क्वेश्चन देखिए, एक आपको साइन बना हुआ है जिसको बोलते हैं माइक्रो, ठीक है। ये सिंपल सा क्वेश्चन वो बोला जा रहा है इसका अर्थ क्या होता है, तो माइक्रो। तो स्टूडेंट ये वीडियो के हमारे पास क्वेश्चन यहीं पे ख़त्म होते हैं। तो ये हमने आज की क्लास में देखा है टॉप 58 क्वेश्चन आपके मेजरमेंट टूल से जुड़े हुए। आई होप स्टूडेंट आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा। हमारे वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। आपके आने वाले एग्जाम जैसे कि U P R V U N L, northern coalfield limited, ISRO और स्टील दुर्गापुर, ये इन एग्जाम के लिए ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगर ये आपको पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ के लिए आपको हमारे Telegram channel से जुड़ना पड़ेगा, जो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक अवेलेबल है। आई होप स्टूडेंट ये वीडियो आपको अच्छा लगे। तब तक हमारे वीडियो पे बने रहे। हमारे वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।